नाराइन एस्ट्रों इंडिया के सबसे खास पसंदिदा कारिय करम नाराइन जोतिस में आप सभी मित्रों का स्वागत है दोस्तों बात करूँगा बुद्ध ग्रह का जो की अभी 11 एपरेल से नीच राशी यानि अपनी मीन राशी में नीच राशी में बुद्ध का प्रिवर और मींद राशी में नीच के होते हैं तो बुद्ग्रह का मींद राशी यानि अपनी नीच राशी के अंदर नीच राशी में जाने से आपकी राशी को कौन सी बिमारियां कौन से स्वास्तिय संबंदी परिशानियां हो सकती हैं क्या अच्छा फल मिलेगा क्या बुरा फल मिल मेश राशी यानि आपकी कुड्ली में कहां रहेंगे बार्वे घर में बार्वे घर में जब बुद रहेंगे तो बार्वे घर में आपको आंखों की परेशानिया आपको ribly्यों होएंगी खासकर करिंद लेफ्ट आईस में आपकी प्रॉब्लम बढ़ सकती है दूसरी बात आपके मान समान में कमी आ सकती है दोस्तों मेश राशी वालों को बारवे घर नीच का वुद मान समान की कमी परिशानियों का संकेत मिलने के योग बनेंगे उसके अरावा मेश राशी वाले व्यक्तियों को अगर को लिटिगेशन को कागज पत्तर के काम पेंडिंग पड़े हैं तो सोच समझ के करने चाहिए जूटे साइन, सिगनेचर, लेंदेन बहुत सोच के करें अन्य था आपको जेल यात्रा या कोई बहुत बड़ा संकट, बहुत बड़ी परिशानी का सामना करना पड़ सकता है ये बार में बुद्ध की बात की जा रही है मेश राशी वालों को जो की आने वाली 11 एपरेल से शुरू होगा इसके बाद हम बात करेंगे दोस्तों ब्रिखब राशी की ब्रिखब राशी वाले व्यक्तियों को 11 घर में यानि की बैंकिंग सेक्टर में आप अगर कोई लॉन लेना चाह रहे हैं कर्ज में कोई दोखा मिल सकता है कोई आप से कोई चिटिंग करके आप से रुपय लेकर जा सकता है क्योंकि 11 घर बुद्ध आपकी कुंडली में फाइनस बैंकिंग सेक्टर आपका डिस्ट्रब हो सकता है आपने कोई लॉन कोई कर्ज आगर आपने लेन देन करना तो बड़ा सोच समझ के बड़ा शांती से कीजिएगा और उपाए के तोर पे आपने बुद्ध के उपाए हरे रन कारुबाल जेव में रखना और हरी चीजों का दान करना बड़ा जरूरी है आपके लिए मैं बात करूँगा अगली राशी मिथुन राशी के लिए मिथुन राशी वालों को बुद्ध मीन राशी यानि अपनी नीच राशी में दस्वे घर में यानि बिजनस के हाउस में, कारोबार के हाउस में, फाइनांस के स्थान पे, पिता के स्थान पर, राजनितिक सरक्षन में, क्योंकि मितुन राशी को जब दस्वे घर में बुद्ध नीच के होंगे तो आपके बिजनस पे एफेक्ट पड़ेगा और यहां तक कि आपको पेट की परशानियों का संकेत मिलता है, पेट की बिमारियां हो सकते हैं, आपको रोग हो सकते हैं पेट के, मिथुन और कन्या दोनों के स्वामी बुद्ध हैं और यहां बुद्ध नीच के हो रहे हैं, तो मिथुन राशी वालों को तो विशेस रूप से अपने रठा हुआ है फिर तो और बड़ा दोश होने के संकेत हैं और अगर आपका बुद्ध कुंडली में अस्त है तो आपको इसे पावर देने की बहुत ज़्यादा जिरूरत है तो मितुंद राशी वाले विक्तियों को खास करके जो शुगर के पेशन्ट है उनको बहुत ज़्यादा ज्याँ रखना चाहिए को गहाव है कही चोट लग जाए तो बहुत नासूर बन सकती समश्या बड़ी बन सकती है सावधान रहिएगा बात करेंगे करक राशी वालों क करक का स्वामी चंदरमा और करक राशी को कहां बैठेंगे नीच के बुद्ध होकर के भग्यस्थान पर किस्मत के हाउस में नाइन्थ हाउस मतलब भग्य है विदेश यात्रा होएगी विदेश यात्रा होते होते रुक जाएगी विदेश यात्रा से सम्मांदित आपकी को अलट रहना पनेगा यात्रा के समय में बड़ा धन रुपया लेंड देन थोड़ा सोच समझ के कीजिएगा यात्रा में नुकसान हो सकता है करक राशी वालों का करक का स्वामी तो वैसे भी चंदर्मा पिता पुत्र का सम्मंद रहता है चंदर्मा और बुद्ध का तो बुद इसरी बात आपको स्वास्ते समंदित यहां पर बुद्ध की द्रिष्टी का तीसरे स्थान पर पढ़ रही है आपको रोड एक्सिदेंट से बचना चाहिए चोट से बचना चाहिए करक राशी वाले वैक्तियों का अगर मन अशान्त है गुस्सा बहुत जादा आ रहा है च सिंग राशी वालों को शुकर मीन राशी में नीच राशी के यानि आठमे घर में आठमा घर यानि आयू का स्वास्तिय का हैल्थ का और दूसरी बात आपको सिंग राशी वालों को यानि कि धनेश धन भाव का विकारक हो गया तो यहां पर अस्टमेश अस्टम और धन दोन गुभ तंगों की प्राब्लम आपको लेडीं जैंट से तो आपको जो गुप तंगों की प्राब्लमन फिट stadshkil है वedel ने के संकेत बनते इंफेक्शन हो सकती है वीमारियां हो सकती प्रफ प्रौ अगर वनाना चाह रहे है स्पेशली यहां सूर्या को मजबूत करना चाहिए सूर्या की आराधना भी करनी चाहिए क्योंकि बुद्ध नीच का जब अस्टम में जाएगा तो कई सारी पीड़ा कई सारी बीमारियां एक साथ खड़ी होएंगी गला खराब हो सकता है गले से उपर के रोग क्रियेट हो ज पाएज जरूर करने जैसे की गायों को चारा डालना है और आपने मंगल मुखी जो लोग होते हैं जिनको आप हिजड़ों के नाम से जानते हैं उनकी आप सेवा करें हिजड़ों को दानपुन्यकरना बहुत अच्छा रहता हैं यहां बात करेंगे राशी कन्या राशी की ब बुद्ध साथमें घर में यानि कि पती पतनी के साथ सम्मन्द खराब होने के चांद सज़ाय लअप्राशी वाले विक्तिj ए प्यार चलता है प्यार तूट सकता है अफे जाना है वेवाहिक जीवन में डाइवोर्स के अगर कोई थोड़े बहुत हलात है तो बढ़ जाएंगे यहां तक की पटाका बढ़ा बच सकता है आपको बहुत सावधान रेना चाहिए आपको गुसा नहीं करना चाहिए पती या पतनी के उपर अपने जीवन साथ ही अपने पार्टनर की भावनाओं का ध्यान रखना चाहिए क्योंकि यहां पर सब्तम स्थान किसका हुआ बैवाहिक जीवन का हुआ इंपोर्ट एक्सपोर्ट का अगर बिजनस करते हैं तो अलेट हो जाए कन्या लगन और कन्या राशी वाले वेक्ति नुकसान होने के बहुत ज्या कुछ रूपया पैसा आपका को रुका हुआ था वो आ सकता है लेकिन मामा के साथ संबंद आपके खराब हो सकते हैं मामा के साथ संबंद बना के रखेगा मामा मामी से अगर संबंद नहीं बनाएंगे तो नुकसान बना बनाया काम बिगड़ जाएगा तुला राशी की बा आपको थोड़े यहां पर रोग उत्पन करेंगे, आपको सिरदर्द की परशानिया, पेट की परशानिया और आपके बाजुओं में दर्द, सरवाइकल पेन, आपको शॉल्डर पेन, आपको फ्रोजन से सम्मंदित परशानिया आपको क्रियेट हो सकती है, आँखों के रोग ज्यादा बढ़ने के चांसस बनते हैं, तो आपको यहां पर तुला राशी वाले वेक्तियों को साबधान डेहना होगा, इस प्रकार की बिमारीया अगर आपको हैं, या आपको लगता है कि आपको आने के चांसस बन रहे हैं सिम्टम, तो आपको तुरंत क्या करना चाहिए अपने वजन के बराबर का हारा चारा गौशाला में जरूर गायों को डालना चाहिए और गरीब लोगों को खाना खिलाना चाहिए बुद्वार के दें, नारायन जी बात करेंगे हम अगली राशी वरिष्चिक राशी की, वरिष्चिक राशी का स्वामी क्या हुआ, वरिष्चिक राशी वालों को मीन के नीच राशी के बुद्ग्रे पंचम स्थान में, संतान भाव में, संतान भाव में आपको कहीं ने कहीं संतान संबंदी पीडा, यानि अगर संतान कहने में नहीं है तो और कहने में नहीं होएगी, बात बंते बंते बिगड़ जाएगी कि बच्चों से सम्मंद खराब हो सकते हैं बच्चों के साथ अच्छे से पेश आएं गुस्सा ना करें specially मैं कहूंगा आपको वरिश्चिक राशी वालों को जब पंचम में नीच के बुद्ध आएंगे अपनी वानी पर कंट्रोल रखेगा डिप्रेशन की परेशानी बढ़ सकती है बोलबानी खराब हो सकती है और आपकी जबान की वज़े से पंचम से पंचम से दृष्टी इलेवंत यानि आपका फाइनांस रुपया पैसा आता आता रुख जाएगा हाथ में क्योंकि ग्यारवे घर आपका बैंकिंग फाइनांस पर नीच की बुद्ध की दृष्टी पड़ रही है रुपया पैसा आने में बैंकिंग सेक्टर में दिक्कत आ जाएगी और बड़े भाई से सम्मंद खराब हो सकते हैं इस बात का आपको बहुत ध्यान रखना पड़े की और धनू राशी को नीच के बुद्ध चोथे घर याने की पड़ई समें में राजनिति में पाल्टिक्स में आप अगर छाने की सोच रहे हैं तो थोड़ा अलट ओ जाएं यूंकि नीच destruction परूद्ध को की सिन्ियर ने वोत हो सकती आफसाहे में में पड़े यह वो अपनी commitment से पिछे हट सकते हैं पबलिक प्लेस में जाते हैं तो अपने वेस बुशा का खान पान का वानी का बिलकुल ध्यान रखिएगा दूसरी बात मित्रो जो धनु राशी वाले या धनु लगन वाले व्यक्ति हैं अगर धनु राशी वाले व्यक्ति हैं जब आपके चोते घर में बुद्ध रहेंगे तो दस्वें बिजनस को परभावित करेंगे तो बिजनस पर यहाँ पर पूर्ण सब्तम द्रिश्टी रहेगी तो आपको करना क्या यहाँ पर बैपार का लेंदेन सोच समझ के करना कागज पत्तर साइन सिगनेचर ध्यान से करने हैं नहीं तो आप किसी बड़ी परशानी का सामना आपको करना पड़ेगा दूसरी बात धनूराशी वालों को जब चोते घर में बुद नीच के होंगे तो आपकी पैरेंटल प्रॉपर्टी जो है माता पिता का जो धन समपति है वो खराब हो सकते हैं यहां तक ही माता के साथ आपको विचार अच्छे रखने चाहिए को लौटरी सट्टा जुवा बिल्कुल बचके रहें डूबने के चांसस बंदे हैं बिल्कुल खतम हो सकता है सब कुछ लौटरी सट्टा जुवा शेर मार्केट में साफधानी रखें तो यह रहा धनूरा बात करूंगा दोस्तों मकाराशी मगरमच वाली स्वामी शनी और आपके मकाराशी में ब्रश्पती मकर कुंब मीन यानि तीसरे घर में पार्टनर प्लेस में पार्टनर्शिप में अलट हो जाएं सांजेदारी में साफधानी रखें विदेश यात्रा की प्लैनिंग है तो सकस मिलने के चांसेज हैं घर Alleg चोड़ करके बाहर देस में जा सकते हैं पियार लेना चारें मिल जाएगा बीजा इस बात के चांसेज लेकिन सम्मंद खराब होने के बहुत ज़्यादा चांसेज है छोटे भेन भाईयों के साथ सम्मंद खराब हो सकते है पार्टनर्शिप में प्रॉब्लम आ सकती है मान समान की कमी आ सकती है वानी पर ध्यान दीजिएगा दूसरी बात आपको रोग पैदा हो सकते हैं स्षाइक पैण कमर के दिक्कत और लेफट बाज्यों में आपको प्राब्लम konkuren हो सकते हैं लेफट बाएंह कि से अंदर आपको प्रेशानियां ज्यादा की बात करेंगे कुम्ब राशी वाले विक्तियों को कुम्ब राशी वाले विक्ति जो इतने भी एजूकेशन लेने वाले हैं जो जो आईस की त्यारी कर रहे हैं कुम्ब राशी से सेकेंड के अंदर धनस्तान पे मीन में और अस्टम में द्रिश्टी ये नीच की तो यहां पर बात करूँगा कि कुम्ब राशी वाले जो लोग हैं जो बैपारी लोग हैं उनको बड़ा धन का नुकसान ना हो जाए कहीं पे कहीं आपका बड़ा पैसा रुकना जाए आपको बड़ा ध्यान रखना है 11 एपरैल से जो बुद्ध अपनी नेच राशी मीन में जा रहे हैं तो यहां पर कहीं ने कहीं मान समान की कमी या धन की हानी के संकेत हैं दूसरी बात जो मीन राशी वाले विक्ति हैं अस्टम में जाएंगे तो ओप्रेशन होने के चांद सजया रोग पैदा हो सकते हैं और रोग भी कैसे डॉक्टर के समझ में जो ना आए खास करके चमड़ी के रोग आपको बहुत सता सकते हैं आपको बहुत सावधान रहना पड़ेगा कुमब राशी वालों को क्योंकि चमड़ी के रोग एलेर्जी के रोग गले से उपर के रोग जीव टंग से रिलेटेड रोग आपको हैर प्रॉब्लम्स यह ज्यादा टेंशन देंगी और गुप्त चिंता हैं गुप्त पीड़ाएं फिडन प्रॉब्लम्स को पीट पीछे आपके कागज कारवाई गलत कर सकता है बैंक में साइंस सिकनेटर फ्रोड कर सकता है फैनेंशल ही आपको बड़ा अलट रहना पड़ेगा क्योंकि कुम राशी को सबसे ज्यादा धन आनी होने के या धन में फ्रोड होने के चांसर या 420 की कोई दारा लगने के चांसर बहुत जादा है कोट के चेरियों के मामले में साबधान रहें बात करूंगा यहां मींद राशी वालों की जो मींद राशी में जब नीच राशी के बुद्ध आए हैं 11 अपरेल से शुरू होंगे तो आपको बहुत ज़्यादा ध्यान रखना है आपकी तो राशी म बुद्ध रहेंगे तब तक आपको मानसिक परिशानिया, स्वास्ते की परिशानिया, हडियों के जोडों के दर्द, दान्तों की प्राबलम, बार बार खाने का टेस्ट चेंज होना और मानसिक अशान्ती और यहां तक की पागलपन के दोरे भी पड़ सकते हैं जादा से जादा लगानी है, जो कन्या लगन, मिथुन राशी मिथुन लगन, कन्या राशी कन्या लगन, और मीन राशी मीन लगन, और धनू राशी धनू लगन, इन चार लोगों को तो खास करके क्या करना चाहिए, आपको स्पेशली जाता से जादा संख्या में पेड़ पोदे लगाने चाहिए और बुद्वार के दिन अगर पेड़ पोदे लगा देंगे तो सोने में सुवागा हो जाएगा सारे उपाए एक तरफ पर यह उपाए एक तरफ मज़ा आ जाएगा आपको तो दोस्तों यह थे आपको बताया जो आज हमने नीच राशी के बुद्ध जो कि अपनी में राशी के अंदर 11 अपरैल से शुरू होने जा रहे हैं तो दोस्तों आपको यह वीडियो कैसा लगा आप हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं नारायन एस्ट्रो इंडिया नारायन एस्ट्रो फ्रेंड नारायन नारायन आप ज देविशे के साथ नारायन जी नारायन जी नारायन जी नारायन जी